नमस्कार, rituskitchenkorner में आपका स्वागत है और आज हम बना रहे हैं रसगुल्ले। बिल्कुल मार्केट के जैसे रसगुल्ले आप घर पर भी आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ टू के जी दूध लिया है और इसे उबलने के लिए रख दिया है। यहाँ मैं सिरके से पनीर निकालूंगी। आप सिरके की जगह नींबू का यूज़ भी कर सकते हैं। अब मैं इसे हल्के से चलाती हूँ। ये देखिए, धीरे-धीरे इसमें से पनीर अलग होने लगा है। जब ये अच्छे से अलग हो जाएगा तब हम इसे छलनी की सहायता से निकाल लेंगे। पनीर लगभग बन गया है। चलिए इसे अब अलग कर लेते हैं। यहाँ मैं छलनी से पनीर को अलग कर दिया है और मैं इसे पानी से धोऊंगी ताकि सिरके का खट्टापन इसमें ना रहे। हमें कई बार इसे वॉश करना है। एक बार फिर से हम चम्मच से इसे चला लेते हैं और फिर पानी डालकर एक बार फिर से धो लेते हैं। पनीर बिल्कुल अच्छे से धुल गया है। अब मैं एक कपड़ा लेती हूँ और उसमें पनीर को इस तरह से टाइटली बांध देते हैं। ये देखिए, इसमें से जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल रहा है। अब हम इसे इस तरह से रख देंगे पाँच मिनट के लिए। यहाँ मैंने कढ़ाई में चीनी ली है। चीनी में पानी डालकर मैं इस एक तरह से शुगर सिरप तैयार कर देती हूँ। हमें तार की चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। पनीर को एक बार चेक कर लेते हैं। पनीर को अब हम हाथों से अच्छे से मसलेंगे और इतना मसलना है कि हथेली पर घी दिखाई दे। ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से मसलना स्टार्ट करती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से मसलूंगी। अब मैं इसमें अरारोट ऐड कर देती हूँ। अगर घर पर अरारोट नहीं है तो आप इसमें मैदा या कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकती हैं। ये देखिए, इस तरह से डो तैयार हो जाएगा। अब मैं इसे गीले कपड़े से ढककर पाँच मिनट के लिए रख देती हूँ। अब हम इसकी एक बार फिर से मसलेंगे इसको और इसकी बॉल्स तैयार करेंगे।
छोटी छोटी हमें इसकी बॉल्स तैयार करनी है। बॉल्स में ज़रा भी क्रैक्स नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये शुगर सिरप में जाते ही फट जाएगी। इसलिए हमें एक चिकनी गोल बिना क्रैक्स वाली बॉल तैयार करनी है। मैंने यहाँ आधा पानी शुगर सिरप का अलग से बाउल में निकाल के रख लिया है। देखिए, अब चाशनी में उबाल आने लगा है और एक एक करके हम सारी बॉल्स इसमें ऐड कर देते हैं। इस दौरान आपको गैस की फ्लेम हाई ही रखनी है। अब हम इसे ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए पकने के लिए। पाँच मिनट में ही अच्छे से पक जाएँगे। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। ये कुछ फूलने लगे हैं। अब हम इसे हल्के से चलाएँगे और फिर ढककर तीन मिनट के लिए रख देंगे। देखिए, अब इसे हम चेक कर लेते हैं। रसगुल्ले एकदम बहुत फूले फूले तैयार हुए हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। इन्हें अब ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद में जो हमने शुगर सिरप निकाला था उसमें इन रसगुल्लों को ऐड कर देते हैं ताकि रसगुल्लों की मिठास बरकरार रहे। देखिए, कितनी ही आसानी से मार्केट जैसे रसगुल्ले घर पर तैयार हो गए हैं। आप भी इसे ज़रूर बनाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।